Good morning student, class ninth maths. हम कर रहे हैं चैप्टर नंबर एट quadrilateral. आज इस वीडियो में हम सॉल्व करेंगे 8.1 एक्सरसाइज का question number ten and question number twelve. Question number ten आपके पास गिवन है A B C D is a parallelogram, मतलब आपके पास एक पैरेललोग्राम है जिसमें क्या देके रखा है ए बी सी डी, उसके क्या है वर्टाइसेस। तो आपको पता है पैरेललोग्राम ऐसे बनता है, उसको हमने नाम दे दिया सबसे पहले A B C D, right. And A P and C Q are perpendiculars, मतलब उसमें दो परपेंडिकुलर है, ए पी और C Q are perpendicular from vertices A and C, मतलब ए से हम डालेंगे एक परपेंडिकुलर और एक सी पे। कहाँ पर डालेंगे? ऑन डायगोनल बी डी, मतलब सबसे पहले हमें एक डायगोनल बनाना है और साथ में उन्होंने क्या बोला है, सी फिगर 8.21, मतलब ऑलरेडी क्वेश्चन में डायग्राम दे के रखा है, बट इन केस अगर नहीं दे तो हम कैसे बनाएंगे। सबसे पहले हमने A B C D parallelogram बनाया है, बात किसकी हो रही है, डायगोनल की, तो बी डी हमने एक डायगोनल बना लिया, राइट। उसके बाद ए और सी से क्या करना है, हमें एक परपेंडिकुलर डालना है। तो देखिए ए से हमने परपेंडिकुलर डाला, ये मतलब ये 90 हो गया। सी से हमने एक परपेंडिकुलर डाला, अगेन ये 90 हो गया। तो ए से डाला तो वो क्या हो जाएगा, ए पी, मतलब ये पॉइंट हमारे पास ए पी। सी से डाला, सी से डाला तो ये कौन सा हो जाएगा, सी क्यू, मतलब ये नाम हो जाएगा क्यू। क्लियर दिख रहा है ये डायग्राम और ये डायग्राम सेम। ये क्वेश्चन में ऑलरेडी गिवन था, ये हमने बनाया। हमने इसलिए बनाया कि अगर इनकेस क्वेश्चन में न दिया हो तो आपको पता होना चाहिए कि हम डायग्राम कैसे बना सकते हैं। क्लियर। सबसे पहले हमने क्या बनाया था, A B C D parallelogram, फिर हमने डायगोनल बी डी बनाया, फिर ए और सी से परपेंडिकुलर डाला और उसका नाम दे दिया। क्लियर। अब हमें क्या प्रूफ करना है, show that now the first case is triangle A P B congruence triangle C Q D. A P B मतलब ये वाला triangle, right, A P B congruence C Q D मतलब ये वाला, राइट। ये दोनों ट्रायंगल कैसे है, कॉन्ग्रुएंस। It means in triangle की हर एक चीज़, हर एक साइड और हर एक एंगल क्या बताना है, इक्वल, राइट। या फिर कम से कम तीन चीज़ें आपको इसमें इक्वल बतानी है दोनों ट्रायंगल में। साथ में A P equals to C Q, मतलब जो हमने परपेंडिकुलर डाला वो परपेंडिकुलर क्या बताना है हमें, इक्वल बताना है। मतलब ओवरऑल क्वेश्चन नंबर टेन में हमें ये दो चीज़ें प्रूफ करनी है। सॉल्यूशन, सबसे पहले फर्स्ट केस, जिन दो ट्रायंगल को हमें कॉन्ग्रुएंसी प्रूफ करना है उन दोनों ट्रायंगल की ही बात कर लेते। कौन कौन से, A P B C Q D, right. तो देखो एक बार और मैं यहाँ डायग्राम बना देती ताकि आपको क्लियर हो जाए। A B C D, B D diagonal है, ए पी परपेंडिकुलर और सी क्यू परपेंडिकुलर। इन दो ट्रायंगल की बात हो रही है। तो देखो in triangle A P B and triangle C Q D, clear. अब देखिए इसमें ये वाला एंगल और ये वाला एंगल कैसा है, डायगोनल के अपोजिट है, एक इस तरफ है और एक इस तरफ। इस तरह के एक एंगल को हम क्या बोलते हैं, अल्टरनेट। तो ये वाला एंगल कब बन रहा है, ए से बी गए, बी से पी गए, राइट। वैसे ही सी से डी गए, डी से क्यू आए। तो ये हो गया ट्रायंगल ए बी पी, जो बीच में आता है वो वाला एंगल होता है। As it is C D Q, ये डी कौन सा एंगल हो गया, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स, क्लियर। अब इन दोनों ट्रायंगल में ये पी और ये क्यू कैसे दिख रहे हैं, परपेंडिकुलर। क्लियर है कि दोनों ही अगर हमने परपेंडिकुलर डाले इट मीन्स कि दोनों का एंगल कितना है, नाइन्टी डिग्री। पी की बात कर रहे हैं तो ए पी बी, तो जिस एंगल की बात कर रहे हैं वो एंगल कहाँ आना चाहिए, बीच में। तो ये हो गया triangle A P B equals to triangle C Q D, clear. कितने का है, नाइन्टी का। क्यों, क्योंकि A P and C Q are perpendiculars, दोनों क्या है, परपेंडिकुलर्स, राइट। साथ में ए बी इक्वल्स टू क्या इक्वल है, सी डी। क्यों, पैरेललोग्राम में अपोजिट साइड्स क्या होती है, इक्वल होती है। तो ए बी के अपोजिट कौन है, सी डी। तो आपस में ये दोनों क्या है, इक्वल है। क्यों, क्योंकि A B C D is a parallelogram. अब देखिए इसमें कौन कौन सी चीज़ें इक्वल हो गई, ये एंगल इक्वल है मतलब ए, अगेन एंगल है मतलब ए, ये किसकी बात हो रही है, साइड की, मतलब साइड। तीन चीज़ें इक्वल बता दी उन ट्रायंगल में। अब तीन चीज़ें अगर हमने इक्वल बता दी तो ट्रायंगल क्या रखता है, कॉन्ग्रुएंसी रखता है। मैंने पहले ही बोला था कि जिन दो ट्रायंगल में मिनिमम थ्री कंडीशंस इक्वल हो जाए इट मीन्स कि वो ट्रायंगल कैसा है, कॉन्ग्रुएंसी, मतलब उस ट्रायंगल की हर एक चीज़ें क्या है, इक्वल है। क्लियर। तो सबसे पहले क्या हो गया कि ये दोनों ट्रायंगल कैसे हो गए, कॉन्ग्रुएंसी हो गए, मतलब triangle A P B congruence triangle C Q D. कहाँ से आया, एंगल एंगल साइड, ये दिख रहा है एंगल एंगल साइड, ये तीन चीज़ें कॉन्ग्रुएंसी उनसे आया है। क्लियर। तो फर्स्ट पार्ट आपका क्लियर हो गया।
अब मैं एक चीज़ और बताना चाहती हूँ, अगर ये दोनों ट्रेंगल कॉन्ग्रुएंसी है, इट, इसका मतलब ये है कि इन दोनों ट्रेंगल का हर एक एंगल और हर एक साइड भी आपस में कैसी हो गई, इक्वल। क्यों? क्योंकि कॉन्ग्रुएंसी है। तो देखिए सेकंड केस में हम लेते हैं वही दो ट्रेंगल ए पी बी और सी क्यू डी। इससे क्या होगा कि अगर दोनों ट्रेंगल कॉन्ग्रुएंसी है, क्योंकि हमने प्रूफ कर दिया है, तो हर एक साइड हर एक एंगल इक्वल है। तो देखिए ये एंगल इक्वल था, ये साइड इक्वल है, राइट, ये एंगल इक्वल है। It means कि अगर ये एंगल इक्वल है तो इनके सामने वाली साइड भी कैसी होगी, इक्वल। देखो इसके सामने वाली साइड क्या है, ये, it means क्या हो गया ए पी। इसके सामने वाली साइड कौन सी है, ये, it means क्या हो गया सी क्यू। ये आपस में क्या हो गए, इक्वल। कहाँ से, सी पी सी टी, मतलब ये वाले रूल से, कॉन्ग्रुएंसी रूल से। और हमें क्या करना था, यही प्रूफ करना था। तो इस तरीके से हमने क्या करे, दोनों केस को प्रूफ कर लिए। Now the question number twelve. Question number twelve क्या दे के रखा है, A B C D is a trapezium. क्या दे के रखा है, ट्रेपेजियम दिया है। ट्रेपेजियम में क्या होता है, ऐसा होता है। Clear. In which A B parallel C D. A B क्या है, किसके पैरेलल है, सी डी के। इक्वल नहीं है, पैरेलल मतलब आमने सामने साइड चल रही है, मतलब ये हो गया A B is parallel to C D. Clear. And A D equals to B D. A D जितना है उतना ही कितना है B D. A D equals to B C, ये वाली साइड आपस में कैसी है, इक्वल है, जैसा कि डायग्राम में दे के रखा है eight point two three. It means कि क्वेश्चन में ऑलरेडी डायग्राम बना कर दिया है। क्लियर। शो that, वो बोल रहा है कि ये वाला एंगल इसके बराबर है, ये वाला एंगल इसके बराबर है, सेकंड केस। दूसरा बोला है ए बी सी, मतलब यहाँ से एक लाइन ड्रॉ करनी पड़ेगी, बी ए डी मतलब यहाँ से एक लाइन ड्रॉ करनी। ये दोनों ट्रेंगल कैसे है, आपस में कॉन्ग्रुएंसी रखते हैं। साथ में diagonal A C is equals to diagonal B D, ये दोनों डायगोनल आपस में कैसे है, इक्वल है। ये दोनों डायगोनल कैसे है, आपस में इक्वल है। इस तरीके से हमारे पास क्या है, चार कंडीशन, हमें क्या करना है, प्रूफ करना है। क्लियर। अब देखिए hint, extend A B. Extend A B मतलब ए बी को बढ़ाना है, ये लो चलो बढ़ा दिया हमने। And draw a line through C parallel, C के पैरेलल एक लाइन बनानी है, जैसे ये पैरेलल है वैसी एक पैरेलल लाइन बना ली, राइट। डी ए जैसी ये है ना वैसी एक पैरेलल लाइन बना ली। Intersect A B produce A T, intersect A B को कहाँ इंटरसेक्ट कर रही है यहाँ, और इसका नाम क्या दे दिया ई। ये हो गया डायग्राम, क्लियर। अब देखिए टू कंस्ट्रक्ट, सबसे पहले हमने क्या करा कंस्ट्रक्ट में, मतलब सी से हमने एक पैरेलल लाइन बनाई। ये था डायग्राम में, एक बार और बना देती हूँ यहाँ से ताकि आपको क्लियर हो जाए। ये this is A B C D, this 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 E, right. अब देखिए सबसे पहले किसकी बात हो रही है यहाँ पे, कंस्ट्रक्ट क्या कर रहा है, draw a line through a C parallel to D A, intersect A B produce at E. Diagram बन गया। अब first case C E equals to A D, C E equals to A D, मतलब ये लाइन आपस में कैसी है, इक्वल है। क्यों, opposite sides of a parallelogram. अब ये दिख रहा है पैरेललोग्राम जैसा, वो पैरेललोग्राम में क्या होता है, अपोजिट साइड्स इक्वल होती है, इसीलिए हमने क्या करा, एक लाइन ड्रॉ कर दी। क्लियर, तो ये क्या हो गई, इक्वल हो गई। साथ में A D equals to B C कहाँ है, क्वेश्चन में गिवन है A D equals to B C, कहाँ से पता चला, क्वेश्चन में गिवन है A D equals to B C. B C equals to C E, B C equals to C E, right. इससे ये भी आ गया कि बी सी इक्वल्स टू क्या हो गया, सी ई, राइट। कैसे आया देखो, यहाँ पे ये ए डी सी ई के बराबर है और यहाँ पे ये ए डी बी सी के बराबर है, दोनों ए डी के बराबर है तो आपस में ये दोनों भी इक्वल हो जाएँगे। मतलब यहाँ क्या आ जाएगा, इम्प्लाइज that, right, ऐसा कर सकते, implies that B C equals to C E. Clear. अब देखिए अगर ये इक्वल है बी सी, बी सी के साथ बी सी इक्वल है तो एंगल कौन सा हो जाएगा, C B E, C B E साथ में C E B, C B E मतलब ये वाला एंगल, सी ई बी मतलब ये वाला एंगल, ये दोनों एंगल आपस में क्या हो गए फिर इक्वल हो गए, राइट। क्योंकि B C equals to C E, B C मतलब इसके सामने वाला एंगल कौन सा है, ई, ये रहा। सी ई, सी ई के सामने वाला एंगल कौन सा है, बी, मतलब ये वाला। अगर साइड इक्वल है तो एंगल भी क्या होगा, इक्वल। मीनिंग समझ में आया कि ये एंगल कहाँ से आया, ये कंडीशन प्रूफ हो गई इन दो चीज़ों से, राइट। अब साइड के सामने वाले एंगल्स भी क्या होते हैं, अपोजिट साइड्स के एंगल भी कैसे होते हैं, इक्वल, कि जो साइड है उसके अपोजिट एंगल्स जो है वो भी आपस में इक्वल हो गए। तो बी सी के सामने वाला एंगल है ई और सी ई के सामने वाला है एंगल बी, इट मीन्स ये दोनों भी आपस में कैसे हो गए, इक्वल हो गए। ऑल्सो एंगल ए, और सी बी ई एक ही लाइन पे बन रहे, एक ही लाइन पे बनने वाले लीनियर एंगल्स का एडिशन कितना होता है, सम कितना होता है, 180 डिग्री। मतलब एंगल ए वाला पूरा हमने ले लिया और सी बी ई दोनों मिला के कितना हो गया, 180। अब angles on the same side, same side मतलब एक ही साइड पे बनने वाले ट्रांसवर्सल एंगल्स का सम कितना होता है, 180। और यहाँ पे हमें ऑलरेडी पता है कि C B E equals to C E B. Clear, ये क्लियर हो गया। अब देखिए एंगल ए किसके बराबर हो जाएगा, एंगल बी के। अगर ये दो एंगल इक्वल है तो ये वाले दो एंगल भी कैसे होंगे, इक्वल होंगे। क्लियर, एक ही लाइन पर अगर तीन एंगल बन रहे हैं, 1 2 3, तो पहले इन दोनों का एडिशन मैंने 180 बताया, राइट। फिर इन दोनों का एडिशन मैं कितना बता रही हूँ, 180। क्लियर, तो एंगल ए के साथ बी ले लिया, फिर बी के साथ मैंने ई ले लिया, इन दोनों का एडिशन कितना है, 180 है। क्लियर, और हमें यही प्रूफ करना था कि angle A equals to angle B. तो देखिए ये भी इसके इक्वल है, ये भी इसके इक्वल है, राइट। तो आप देखिए यहाँ पे हम वैल्यू रखेंगे तो इससे क्या क्लियर होता है, इससे ये क्लियर होता है कि एंगल ए इक्वल्स टू कितना आ गया, एंगल बी। इसको लिख लेना आप प्रॉपर, यहाँ से लिखा हुआ नहीं है। ये हो गई इक्वेशन नंबर फर्स्ट और इक्वेशन नंबर सेकंड। तो यहाँ पे फर्स्ट और सेकंड, तो यहाँ लिखेंगे फ्रॉम फर्स्ट एंड सेकंड। इससे क्या हो गया, angle A equals to angle B. First part proof हो गया। Now the second case. Second case हमें क्या है, angle A plus angle D equals to angle B plus angle C. A और डी ये वाले दोनों एंगल एक ही लाइन के, इन दोनों एंगल्स का एडिशन कितना होगा, उतना ही होगा जितना एंगल बी और सी का होगा। क्यों कितना होगा, क्योंकि 180 सेम साइड पर बनने वाले एंगल्स का एडिशन कितना होता है, 180 होता है, राइट। तो यहाँ पे लिखा है angles on the same side of transversal, it means 180 degree. Clear. अब देखिए एंगल ए मैंने एज इट इज़ लिखा, angle D as it is लिखा। अब एंगल बी की प्लेस पे मैं क्या लिख दूंगी, ए। कहाँ से, यहाँ से अभी फर्स्ट केस में प्रूफ करा ना, ए और बी आपस में इक्वल है, यहाँ से मैंने लिख दिया, राइट। इस बी की प्लेस पे ए लिखा क्योंकि आपस में दोनों इक्वल है, और सी की प्लेस पे सी लिखा। क्लियर। अब देखिए एंगल ए से एंगल ए क्या हो गया, कैंसल। तो क्या बचा, angle D equals to angle C. और हमारा सेकेंड केस क्या था, angle C equals to angle D. I hope आपको सेकेंड केस भी क्लियर हो गया कि एंगल डी इक्वल्स टू कितना आ गया, एंगल सी। अब हम किसकी बात करेंगे, ए बी सी और बी ए डी।
ए बी सी और बी ए डी, इन दोनों ट्रायंगल की बात करेंगे तो यहाँ पे एक बार और मैं डायग्राम बना लेती हूँ ताकि आपको क्लियर हो जाएगा, बार बार आपको स्क्रीन चेंज नहीं करनी पड़ेगी। ये A B C D trapezium है, ए सी और बी डी दो डायगोनल है, राइट। अब देखिए ट्रायंगल लिया हमने एक ये वाला A B C B A D, A B C और ये बी ए डी, क्लियर। ये दो ट्रायंगल लिया। अब इन दो ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंसी प्रूव करना है। It means कि इन दोनों ट्रायंगल की कम से कम कितनी कंडीशन, तीन इक्वल बतानी, कोई भी तीन, राइट। तो देखिए A B equals to A B, क्यों? क्योंकि जब हम इस ट्रायंगल की बात करेंगे तो ये साइड और इस ट्रायंगल की बात करेंगे तब भी ये साइड कैसी है, कॉमन है, एक ही साइड दोनों जगह यूज़ हो रही। तो हम लिखेंगे A B equals to A B, क्यों? क्योंकि ये क्या है, कॉमन साइड है, क्लियर। साथ में ये वाला angle D B A equals to C B A कैसा है, इक्वल है। यहाँ से डी बी ए गए, फिर सी बी ए गए, राइट। तो दोनों एंगल कितना है, एंगल बी की बात कर रहे हैं, कैसा है, इक्वल है। साथ में A D equals to B C, कहाँ से, क्वेश्चन में गिवन है। तो देखिए ये हमारे लिए साइड है, ये हमारे लिए एंगल है, ये हमारे लिए फिर साइड है। तो इन दोनों ट्रायंगल की, इन दोनों ट्रायंगल की कम से कम कितनी कंडीशन इक्वल बता दी मैंने, तीन कंडीशन मैंने इक्वल बता दी, राइट। इस तरीके से ये दोनों ट्रायंगल कैसे हो गए, कॉन्ग्रुएंसी रखते हैं, कॉन्ग्रुएंट हो गए। तो यहाँ पे देखिए triangle A B C congruency triangle B A D जिसकी बात कर रहे हैं वो कैसे हो गए, कॉन्ग्रुएंस कहाँ से हो गए, साइड एंगल साइड, ये रहा साइड एंगल साइड, ये तीनों चीज़ इक्वल बताई। तो ये जो कॉन्ग्रुएंसी आई कहाँ से आई, साइड एंगल साइड से आई, क्लियर। It means कि आपका थर्ड केस भी यहाँ पर क्या हो गया, प्रूफ हो गया। अब हम किसकी बात करेंगे, फोर्थ केस की। फोर्थ केस में हमें क्या बताना है, डायगोनल ए सी और डायगोनल बी डी इक्वल बताना है। कैसे बताएंगे, थर्ड केस में हमने क्या प्रूफ करा है कि ये दोनों ट्रायंगल कैसे है, कॉन्ग्रुएंसी है। कॉन्ग्रुएंसी का मतलब ये होता है कि जो भी दो ट्रायंगल आपस में कॉन्ग्रुएंट रखते हैं, it means उसके हर एक साइड और हर एक एंगल आपस में क्या होते हैं, इक्वल, राइट। अब इसका मतलब ये है कि हमारे पास ये दो ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट है। देखिए ये साइड इक्वल हो गई, ये साइड इसके इक्वल हो गई, ये वाले एंगल्स इक्वल हो गए, राइट, ये वाले एंगल्स इक्वल हो गए, इसमें ये वाले एंगल्स इक्वल हो गए, तो इट मीन्स कि ये वाली साइड भी आपस में कैसी रहेगी, इक्वल रहेगी। क्लियर? क्यों? क्योंकि कॉन्ग्रुएंसी है, जिन दो ट्रायंगल की हर एक साइड हर एक एंगल इक्वल है, इट मीन्स ये वाली साइड और ये वाला एंगल भी कैसा रहेगा, इक्वल। इसीलिए यहाँ लिखा है फोर्थ केस में diagonal A C equals to B D. कैसे आया equal? By C P C T. हम इसको बोलेंगे रीज़न कि ये दोनों ट्रायंगल कैसे है। यहाँ पे देखो सिर्फ बी ए, इसको करेक्ट कर लेना, बी ए यहाँ लिख लेना, डी, डी नहीं लिखा है इसको, बी ए डी कर लेना। क्लियर? इसको सी ए बी कर लेना, राइट, सी ए बी। तो यहाँ पे ये डायगोनल्स कैसे इक्वल आ गए यहाँ से, क्योंकि ये दोनों ट्रायंगल कैसे है, कॉन्ग्रुएंसी रखते हैं। क्लियर? तो एक बार और मैं बता देती कि इस वाले सब में हमें क्या बताना था, ट्वेल्व वाले में ट्रेपेजियम है और हमें चार कंडीशन दी थी जो हमने एक एक करके क्या कर दी, यहाँ पे प्रूफ कर दी। क्लियर? यहाँ पे हर एक कंडीशन हमारी सेटिस्फाई हो गई है और हमने प्रूफ कर दिया है। Thank you.